नमस्कार किसान भाइयों, D Garden में आप सभी किसान भाइयों का एक बार फिर से स्वागत है और आप बने हुए डीवी दामा के साथ। किसान भाइयों, सरसों की बुआई का समय नज़दीक आ चुका है और पिछले वर्ष मेरे यहाँ के दो किसान भाइयों ने सरसों के साथ साथ गन्ने की बुआई की थी, शरदकालीन गन्ने की बुआई कर दी थी और मैंने समय समय पर इसके ऊपर काफ़ी अपडेट भी दिखाए थे। जो किसान भाई मेरे साथ में पिछले काफ़ी लंबे समय से जुड़े हुए हैं उन्होंने भी अपडेट देखे होंगे और जो किसान भाई मेरे साथ में नए जुड़े हुए हैं, चलिए मैं एक बार फिर से उनको नए सिरे से पूरा अपडेट दिखा देता हूँ। तो किसान भाइयों, ये वो खेत है जिसमें पिछले साल पहले सरसों की बुआई की गई, उसके बाद में इसमें गन्ने की बुआई कर दी गई और कुछ समय बाद इसमें गन्ना भी उगाया और सरसों भी उगाई। जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, मैं समय समय पर इसके काफ़ी अपडेट दिखा चुका हूं, ले, लेकिन एक बार फिर से मैं पूरा अपडेट इस पर दिखा रहा हूं। तो इस समय पर किसान भाइयों, आपको ये जानना जरूरी हो जाता है कि क्या सामान्य तरीके से गन्ना प्लस सरसों की हम शरदकालीन बुआई करने के साथ साथ अच्छी पैदावार ले सकते हैं। क्या हमारी सरसों की फसल ही अच्छी पैदावार दे पाती है, गन्ना किस तरह का उसमें से निकलता है और इस समय पर किस तरह का गन्ना हो जाता है, इस पर मैं आपको पूरा अपडेट दिखाने वाला हूं, या हमें दोनों ही फसल अच्छी मिल जाती है। तो किसान भाइयों, इस वीडियो को पूरा देखने के बाद में आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हम दोनों फसलों की एक साथ बुआई कर सकते हैं या नहीं। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूं। देखिए, इसमें कुछ समय बाद काफ़ी अच्छी सरसों की फसल उगाई थी किसान भाइयों। गन्ने के साथ साथ काफ़ी अच्छी फसल सरसों की इसमें उग रही है और गन्ना पौधे भी, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। सरसों की फसल तो आपने देख ली कि काफ़ी अच्छी इसमें लगी हुई है और बिल्कुल सामान्य तरीके से इसकी बुआई की गई थी। और ये देखिए किसान भाइयों, नीचे इसमें गन्ना पौधे भी उगे हुए हैं जो कि काफ़ी अच्छे स्वस्थ हैं और काफ़ी अच्छे से ग्रोथ कर रहे हैं। लेकिन ऊपर सरसों अधिक होने के कारण ये तेज़ी में बढ़वार कर नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ऊपर से ठंड भी है और जब ठंड अधिक हो जाती है तो हमारे गन्ने की फसल बढ़वार कम कर पाती है। लेकिन सरसों अधिक ऊपर होने के कारण जैसे ही पाला पड़ता है तो हमारे गन्ना पौधों की रक्षा भी ये सरसों की फसल करती है। तो किसान भाइयों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इनकी काफ़ी अच्छी फसल सरसों की लग चुकी है और कुछ समय बाद ये पक जाती है, इन्होंने कटाई लगा दी है। और किसान भाइयों, आप खेत को देख करके खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसमें काफ़ी अच्छी सरसों की फसल इन किसान भाइयों को मिल चुकी है। अब देखना है कि गन्ना पौधे इसमें से किस तरह के निकल पाते हैं। तो ये देखिए किसान भाइयों, इसमें से कुछ कमज़ोर से गन्ना पौधे निकल रहे हैं और काफ़ी पीले पीले रंग के हैं, क्योंकि ये सरसों के नीचे दबे हुए थे। लेकिन इन किसान भाइयों ने कुछ समय बाद सरसों कटाई के बाद में इसमें कुछ उर्वरक डाल करके इस गन्ना खेत की जुताई वगैरह करवा दी है और फावड़े से खुदाई भी करवा दी है। तो किसान भाइयों, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। इस समय पर देखिए, ये इस खेत का गन्ना हो चुका है। सरसों की फसल आप पहले देख चुके हैं और अब आप गन्ने की फसल देख पा रहे हैं जो कि काफ़ी अच्छी लगी हुई है। लेकिन यहाँ पर कुछ किसान भाइयों के मन में एक सवाल आ सकता है कि हो सकता है ये गन्ने की फसल उस खेत की ना हो, तो इसके लिए देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, आप मिलान कर सकते हैं। किसान भाई, ये रास्ता गया हुआ है और यहाँ पर इस खेत में देखिए ये गन्ना बीज डला हुआ था और यही वो खेत है जिसकी मैं आपको वीडियो दिखा रहा हूं। आप मिलान करके देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा गन्ना इस समय पर इनका लगा हुआ है।
यानी कि
किसान भाइयों, हम दोनों फसलें अच्छी ले सकते हैं। शरदकालीन गन्ने की बुआई अगर आप करना चाहते हैं तो उसमें सामान्य विधि से सरसों की फसल बुआई करके दोनों फसलें, सरसों की फसल और प्लस गन्ने की फसल, अच्छी पैदावार हमें मिल जाती है। तो किसान भाइयों, अगर आप गन्ना प्लस सरसों की सामान्य विधि से बुआई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, क्योंकि दोनों ही फसलें हमें अच्छी मिल जाती हैं, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। और किसान भाइयों, इसके अलावा गन्ना खेत से हमें एक और बड़ा फायदा मिल जाता है। जो हम शरदकालीन गन्ने की बुआई करते हैं तो जो गन्ना पौधे की पर्चियां हमारी आखिरी में लगाई जाती हैं, लेकिन शरदकालीन गन्ने की पर्चियों को चीनी मिले या सोसाइटी हमारी पहले ही गन्ना पेटी में लगाकर भेज दी जाती है, यानी कि पहले ही इस गन्ना खेत की गन्ना पर्ची आ जाएंगी और समय से हम इसको डाल सकते हैं। तो ये बहुत बड़ा फ़ायदा है, यानी कि इसकी गन्ना पर्चियाँ हमें शुरू में मिल जाएंगी। तो किसान भाइयों, अगर आप इस तरह की बुआई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, क्योंकि किसान भाइयों एक ही समय पर हमें दोनों फसलें एक साथ मिल जाती हैं। गन्ने की फसल तो हमें काफ़ी अच्छी मिल चुकी है और इसी के साथ में जो सरसों की फसल मिली है वो बिल्कुल एक्स्ट्रा कमाई है, यानी कि पचास साठ हज़ार रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से सरसों की फसल हमें दे देती है। यानी कि अगर आप चालीस पचास हज़ार रुपये अलग से कमाना चाहते हैं तो गन्ना प्लस सरसों सामान्य विधि से बुआई कर सकते हैं।
से।
तो किसान भाइयों, ये थी आज की जानकारी। जानकारी पसंद आई है तो मेरी वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। जो किसान भाई मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा ले ताकि आने वाली वीडियो उन तक जल्दी से जल्दी पहुंच सके। एक नई जानकारी के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को नमस्कार।